और एक और बड़ी खबर इस बीच आपको बता दे ब्रिटेन के पूर्व प्रदान मंत्री ने क्या एलिगेशन लगाए हैं आपको बता दे ब्रिटेन के पूर्व पीम बोरिस जॉंसन की तरब से बड़ा बयान सामने आया है रूस के राष्टपती ब्लादिमेर पोतिन पर उन्होंने बड़ा आरूप लगाया है ब्रिटेन के पूर्व प्रदान मंत्री बोरिस जॉंसन ने दावा किया है कि राष्टपती ब्लादिमेर पोतिन ने युक्रेन में रूसी सेना को आदेश देने से ठीक पहले बोरिस जॉंसन को मिसाइल हमले के साथ व्यक्तिगत रूप से निशाना बनाने की धमकी दी थी तो ये बड़े चार्जेज हैं जो ब्रिटेन के पूर प्रधान मंत्री बोरिस जॉंसन जो है वो रूस के राष्टपती ब्लादेमेर पोतीन पर लगा रहे हैं के उन्हें धमकी दी थी रूसी राष्टपती ने मिसाइल हमले की पोसीदेर उकरें के हमारे सहीओ की श्रिंजवाय का जो इस वक्त हमारे साथ जुडगे हैं श्रिंजवाय बोरिस जॉंसन जॉंसन बिक चार्जेज ऑन पोतिन तेल उस मूर ज्थ जॉंसन पाराव कि तौटे लिए जवा इंसरे वादन बिक पेसलिए बिक बज़ का घप हैं जायangen silence जाये दिवच्च मैं है चाहजकी है जाराण के तिस बाहठों आर एकर बदिव भी उस decorussy होगा zor बिस तर चाहएं परने मैं एत जिए जिया जजातेरं पिस बदिफ प्रहते हैं So, America would have stepped in, one missile would have been followed by another and so on. But we don't know what President Putin has to say. This is what Boris Johnson, former Prime Minister of Britain, has said. जी शन्जोय आपका शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए तो ब्रेटेन के जो पूरु प्रधान मंत्री हैं बोरिस जॉन्सन की तरब से बड़ा आरोप लगाए गया रूसी राष्टपती ब्लादेमिर पुतिन पर बोरिस जॉन्सन ने साफतोर पर कहाए कि पुतिन ने उन्हें मिसाइल से हमला मिसाइल से उड़ाने की धमके दी थी